गाइस, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि ms Paint पर किसी इमेज को क्रॉप, रिसाइज और रोटेट कैसे करते हैं और रिसाइज करने के Shortcut key बताऊंगा। तो दोस्तों, मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट, आप देख रहे हैं skillknowledge. वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। तो बिना वेट किए चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं। देखिए दोस्तों, अभी हम डेस्कटॉप पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले विंडो की को प्रेस करते हैं। इसके बाद यहाँ पेंट टाइप करते हैं तो यहाँ पर पेंट आ चुका है। इसके बाद सिंपली इंटर को प्रेस कर देते हैं। तो अब हमारा ms Paint open हो चुका है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले किसी भी इमेज को लेकर आएंगे। इसके बाद कंट्रोल प्लस ओ यानी कि कंट्रोल ओ को प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी इमेज ले सकते हैं। जैसे अभी हम डेस्कटॉप से अपनी किसी भी इमेज को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद सिंपली ओपन पर क्लिक कर देते हैं। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी एक फ़ोटो ms Paint पर आ चुकी है, बट अभी ये काफ़ी बड़ी है तो कंट्रोल दबा के रखना है और माउस के स्क्रॉल को ऊपर नीचे करके इस तरह से इस इमेज को छोटी कर लेना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर वर्क एरिया के लिए आपको छोटे डॉट मिलेंगे, तो इस तरह से आप अपनी वर्क एरिया को छोटा बड़ा कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमारा पहला ऑप्शन क्रॉप का है। उससे पहले एक बात ध्यान में रखना है कि पिछली वीडियो में मैंने ये सिलेक्ट के अंदर के सभी ऑप्शन का यूज़ और इन सब का नॉलेज प्रोवाइड किया था। अगर आप नहीं जानते हैं तो आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। ओके, तो देखिए, क्रॉप ऑप्शन का यूज़ करने के लिए पहले अपनी इमेज को सिलेक्शन करना होगा। अगर एरिया को सिलेक्ट नहीं करेंगे तो क्रॉप ऑप्शन का यूज़ कभी नहीं कर सकते। तो कंट्रोल प्लस ए का यूज़ करके आप इमेज को सिलेक्ट ऑल कर सकते हैं, बट अभी हम कंट्रोल ए नहीं यूज़ करेंगे। देखिए, अभी हम सिलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर रेक्टेंगुलर टूल को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम अपनी इमेज का कोई भी एरिया सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद हम क्रॉप ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। दोस्तों, क्रॉप पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि हमने जितना एरिया सेलेक्ट किया था उतना बचा हुआ है, बाकी का सारा गायब हो चुका है। तो ms Paint पर इसी तरह से आप किसी भी इमेज को क्रॉप कर सकते हैं। अगर आपको क्रॉप करने की Shortcut key चाहिए तो देखिए, पहले हम कंट्रोल जेड कर देते हैं ताकि आपको समझने में प्रॉब्लम ना हो। तो देखिए, जितनी एरिया आपको क्रॉप करना हो तो पहले उतना एरिया सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद क्रॉप करने के लिए control plus shift plus X यानी कि कंट्रोल और शिफ्ट के साथ एक्स को प्रेस करना है। कंट्रोल शिफ्ट एक्स को प्रेस करने पर आप देखेंगे कि हमारा सिलेक्ट एरिया कितनी आसानी से क्रॉप हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में हम और टिप्स जानेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि मैं रोज़ाना इस तरह के तमाम वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.